हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, रिलायंस के इन्वेस्टर का क्या पैसा हो जाएगा जीरो, क्योंकि बंद हो गई है अंबानी के इस शेयर की ट्रेडिंग। इस न्यूज़ को तो जानेंगे ही और जम के रिटेल इन्वेस्टर बर्बाद हुए हैं उसको भी जानेंगे, बट उससे पहले आपको चार्ट दिखाना चाहता हूं, क्योंकि इसको कई बार मैंने कवर किया था तो लोगों ने मुझे ट्रोल भी किया था। बट मैं बार-बार कहता हूं हमारा काम है आपको एक सही दिशा और सही गाइड दिखाना। बट ये जो अभी चार्ट दिखा रहा हूँ ना, जब इसको देख लेंगे तो भविष्य में मुझे ऐसा लगता है कि आप कभी गलती नहीं करेंगे, स्पेशली जो नए लोग हैं वो कभी नहीं फंसेंगे। स्टॉक का नाम बताऊंगा, तब तक आप कमेंट में बता दीजिए कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। और यहाँ पर ये स्टॉक देख लीजिए। स्टॉक देखने का सेंस है कि अगर हम इस स्टॉक के मंथली चार्ट को जब आप देखोगे तो मंथली चार्ट में ये पाओगे कि इसका जो लाइफ टाइम हाई है वो 2457 का है, 2457, और आज 12 रुपए के पास खड़ा है। ठीक है, इसी से समझ सकते हो बर्बादी जम के हुई है। उसके बाद जब इसके, अ, बर्बाद होने की कहानी आई, बर्बाद होने के बाद इसके बिकने की कहानी आई, इसके डी लिस्ट की कहानी आई, तो जब भी आप सुनते हो कि कोई कंपनी बर्बाद हो गई, एनसीएलटी में चली गई, तो कहानी क्या आती है कि कोई ना कोई दूसरी कंपनी खरीदेगी। और दूसरी कंपनी का जब नाम आता है तो रिटेल भाई चूंकि उसको 10 रुपये, 5 रुपये या 2 रुपये के भाव में मिलता हुआ देखते हैं तो कहते हैं अरे बाबा ये दूसरी कंपनी खरीदेगी, मतलब अब तो इसके दिन बदल जाएंगे। लेकिन उनको ये पता नहीं है कि कोई दूसरी कंपनी खरीद रही है वो आपके भले के लिए नहीं खरीद रही है, वो अपने भले के लिए खरीद रही है। ये चीज़ कभी रिटेल भाई समझता ही नहीं है, तभी हमेशा ट्रैप होता है। अब इसका एक एग्जाम्पल दे लेता हूँ, आलोक इंडस्ट्री। आलोक इंडस्ट्री को भी अंबानी भाई ने खरीदा था, मुकेश अंबानी ने, लेकिन उन्होंने आपके लिए नहीं खरीदा था, उन्होंने अपने भले के लिए खरीदा था। समझने की कोशिश कीजिए। लेकिन क्या हुआ था, खूब ट्रेडिंग एक्टिविटी स्टार्ट हो गई थी। सेम फ्यूचर रिटेल में जब बात आ रही थी, लोगों को लगा फ्यूचर रिटेल बदल जाएगा, वहां पे अमेजोन का झगड़ा हो गया, उस समय वो किसी का ना हुआ। बट अगेन कोई भी खरीदता वो अपने लिए खरीदता, आपके लिए नहीं खरीदता। बट ऐसे शेयर में क्या होते हैं, ऑपरेटर एक्टिव हो जाते हैं, और ऑपरेटर एक्टिव होते ही वो आपके मन के लालच को समझते हैं कि आपका मन कैसे लालची है, और वो इसमें अपर सर्किट लोअर सर्किट की कहानी लगाना शुरू करते हैं, जिससे कि रिटेल भाई जम के खरीदें और फिर वो नीचे में बेच के निकल जाएं। और ये कहानी 2019 से शुरू होती है, जो आपके इस चार्ट पे है, किस तरीके से 12 रुपए से अपर सर्किट लगते हुए 27 गया, फिर लोअर सर्किट लगा 10 रुपये आ गया, फिर अपर सर्किट लगते हुए 16 गया, फिर लोअर सर्किट लगते हुए 4 रुपए आ गया, फिर अपर सर्किट लगते हुए 14 रुपए, मतलब जम के चूसा गया है रिटेल भाइयों को बार बार सपने दिखाकर। क्योंकि गूगल पे भी आर्टिकल देखोगे ना तो ये पूरा टाइम फ्रेम ये था जब 100 बार कहानियां, 100 बार आर्टिकल आते थे, क्योंकि न्यूज़ मीडिया का काम ही है ऐसे आर्टिकल को छापना, लेकिन रिटेल भाई समझ नहीं पाते हैं। फिर गिर के 7-8 रुपए हुआ, फिर 13 रुपए गया, फिर गिर के 8 रुपए आया। और उससे मजे की चीज बताऊं, इस बार जब यहां से भागता है तो 27 रुपए 30 रुपए तक हो जाता है। क्यों? क्योंकि रिटेल भाई को लगता है वाह अब तो हो गई कहानी, वहां से फिर गिरता है 13 रुपए, मतलब बहुत रेयर स्टॉक होते हैं जिसमें ऑपरेटर इतना दबा के गेम करते हैं जितना गेम यहाँ पर हुआ। फिर गया 25, फिर गिरा 12, फिर गया 23, और करते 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 अंत होते होते समझ लो इसमें कहानी चलती रही और 12 रुपए की कहानी पे मर गया। हम बात कर रहे हैं Reliance Capital की। किन किन के पैसे डूबे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये जो लर्निंग आज चार्ट की दी है ना, इसकी फोटो बना के घर में लगा लीजिए, कभी दोबारा फंसेंगे नहीं। अगर आप YouTube मेंबरशिप से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि ऐसे ही Reliance Capital जैसे शेयर में भी अगर कोई एक्टिविटी किसी और शेयर में भी होती है तो वो भी लर्निंग वहां पर देते हैं। तो एक से एक बेहतरीन लर्निंग मिलती है। 799 का प्लान है, जुड़ जाइए और सीखते रहिए, कमाते रहिए।
और हमारी Technical Analysis की बुक अब हिंदी, इंग्लिश और मराठी तीनों में अवेलेबल है। साथ में मनी एंड यू जो आपको फाइनेंस की एजुकेशन देगी वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऑर्डर दीजिए। मनी एंड यू की बुक अपने बच्चों को भी पढ़ाइए।
जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अनिल अंबानी की कंपनी Reliance Capital की, जिसकी शेयर की ट्रेडिंग बंद हो गई है। आखिरी ट्रेडिंग जो हुई थी वो 26 फरवरी को हुई थी और उस दिन कीमत थी ग्यारह रुपये नब्बे पैसे। कहानी क्या है कि भैया इसका अधिग्रहण हिंदुजा ग्रुप की कंपनी इंडसइंड इंटरनेशनल होल्डिंग ने किया है और अब हिंदुजा ग्रुप कहता है कि हम इसको डीलिस्ट कराएंगे और मौजूदा शेयर को ख़त्म कर देंगे। डीलिस्ट का मतलब क्या हो गया, ना ट्रेडिंग होगी ना ही इन्वेस्टर इसके शेयर को होल्ड कर सकेंगे। जैसा कि मैंने बताया ही कि इसके भाव सत्ताईस सौ रुपये से ज़्यादा थे, निन्यानवे परसेंट तक गिर गए, राइट है ना। इन्वेस्टर को क्या मिलेगा, बाबा जी का ठुल्लू। अब एक्सचेंज फाइलिंग के मुताबिक Reliance Capital के शेयर की ट्रेडिंग नहीं होगी, Reliance Capital के शेयर डीलिस्ट होंगे, उनका वैल्यूएशन हो जाएगा अंडा। ऐसे में पैसा खत्म, शेयर होल्डर कोई भी भुगतान हासिल करने के हकदार नहीं होंगे, किसी भी शेयर होल्डर को कोई प्रस्ताव नहीं दिया जाएगा। शेयर डीलिस्ट करने के फैसले के साथ ही उसकी कीमत मौजूदा भाव में भी जो भी रहे जीरो, स्टॉक होल्डर को रिटर्न कुछ नहीं मिलेगा। एनसीएलटी की मंजूरी, एनसीएलटी ने बीते मंगलवार को Reliance Capital पर नियंत्रण के लिए हिंदुजा ग्रुप की कंपनी इंडस इंटरनेशनल होल्डिंग के प्रस्ताव को दी मंजूरी। अब 90 दिन का समय दिया गया है। Reliance Capital पर अड़तीस हजार करोड़ से ज्यादा का कर्ज था। Reliance Capital कस्टमर को फाइनेंस से जुड़ी 20 से ज्यादा सर्विस देती थी, पता ही होगा ना, life insurance, general insurance, health insurance से सर्विस, जिसमें commodity broking and home loan जैसा सेक्टर भी शामिल था। बट क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ। अब आपके स्क्रीन पर नंबर ऑफ शेयर होल्डर की स्क्रीन दिख रही है। यहाँ पर आप जान लीजिए कि भैया डिलिस्टिंग का कारण यह था कि चालीस हजार करोड़ से ऊपर का डेट था, प्रमोटर ने डिफॉल्ट कर दिया। सो आरबीआई ने नवंबर 2021 में बिडिंग शुरू कराई थी। हालांकि उस टाइम कमेटी ने रिजेक्ट कर दिया था लोअर बिडिंग की वजह से। फिर 2023 में हिंदुजा ग्रुप को सिलेक्ट किया गया कमेटी के द्वारा और इसके लिए ग्रुप ने Reliance Capital को पता है कितना पे करना पड़ेगा, 9,650 करोड़ रुपए, राइट।
अब ये कहानी है भैया। अब यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर क्या दिखा, नंबर ऑफ शेयर होल्डर कितने हैं, सात लाख संतावन हजार तीन सौ सत्तर। गई भैंस पानी में ना। 95.47% होल्डिंग किसके पास थी, पब्लिक के पास। तो भैया क्यों ऐसा काम करते हो? और मैं आज भी बता दूं, जब लोग हमारे पास कुछ पूछते हैं, समझते हैं, वहाँ पर हम पाते हैं कि लोगों के पोर्टफोलियो में ऐसे ही सरे सरे शेयर होते हैं, पता नहीं किस सोच से, जबकि हम इतना एजुकेट करते हैं, इतना बताने की कोशिश करते हैं कि प्लीज़ सावधान रहिए, सतर्क रहिए, ऐसा ना करिए। अभी कुछ दिन पहले ही इंडिया का सबसे बड़ा मल्टी लेवल मार्केटिंग स्कैम की भी वीडियो बनाई थी। तो प्लीज़ अवेयर होइए, लोगों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे शेयर से दूर रहिए, यही कहना चाहूँगा।